हे एवरीवन, क्या आपको याद है जब आप बचपन में clouds में बने अलग-अलग रूपों को देखते थे? कभी आपको उसमें एलिफेंट दिखता था, कभी फिश, तो कभी कुछ और रूप दिखता था और आप उसे देखकर सबको बताते थे, वो देखो ना कितना अच्छा लग रहा है ना वो बादल। बट आज इस वीडियो में हम clouds में बने उन रूपों के नहीं, आज हम clouds को पहचानेंगे। हम उनके हाइट, shape, कलर और वेदर को जानेंगे, जिससे हम एक क्लाउड आइडेंटिफाइंग एक्सपर्ट बन जाएंगे बस कुछ मिनटों में। तो चलिए शुरू करते हैं। Hey everyone, welcome back to this channel. अगर आप इस चैनल में न्यू हैं तो इसे subscribe करना ना भूलें। Let's begin. आज हम clouds के फैसिनेटिंग वर्ल्ड को समझेंगे। आसमान में इतने सारे clouds दिखते हैं और हमें सब एक तरह से वो क्लाउड लगते हैं, बट एक्चुअली में clouds बहुत अलग-अलग टाइप्स के होते हैं और हर एक clouds के अपना एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। इस वीडियो के एंड तक आप 10 मेन टाइप ऑफ clouds को आइडेंटिफाई करना सीख जाएंगे और जानेंगे कि ये हमें मौसम के बारे में क्या बताते हैं। हम इनके, हम इन्हें उनके हाइट, shape, कलर और वेदर के हिसाब से ब्रेक डाउन करेंगे। स्टार्ट करते हैं। हाइट के हिसाब से क्लाउड के 3 लेवल होते हैं, High-level clouds, mid-level clouds और लो लेवल क्लाउड। जी, तो आइए पहले हम शुरुआत करते हैं mid-level क्लाउड से। अगर हम mid-level clouds की बात करें तो mid-level clouds वो क्लाउड हैं जो ज़मीन से 6500 फीट से लेके 20,000 फीट के ऊपर तक होते हैं और पानी के बूंदों, बर्फ के क्रिस्टल या दोनों से बने होते हैं। mid-level clouds का फर्स्ट क्लाउड है अल्टो क्यूमुलस क्लाउड, जिसे फिर से बताता हूं, अल्टो क्यूमुलस क्लाउड। जैसे कि आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये अल्टो क्यूमुलस क्लाउड है। इसकी हाइट 6000 फीट से लेके 20,000 फीट तक होती है। इसका कलर वाइट और shape हीप लाइक होता है। अक्सर ये ग्रुप में पाए जाते हैं और इसका वेदर वेरीज करते रहता है। अल्टो क्यूमुलस क्लाउड राउंड या वाइट ग्रे के पैचेस में दिखते हैं जो पैरेलल लाइंस में दिखते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। ये वुल या फिश के स्केल की तरह दिखते हैं, जो गोल गोल आपको ये दिखाई दे रहा है। ये दूसरा है अल्टोस्ट्रेटस क्लाउड, अल्टोस्ट्रेटस क्लाउड। ये दूसरा mid-level क्लाउड है। इसकी height, mid-level, colour white या लाइट ग्रे टाइप का होता है। shape इसका थिक और फ्लैट होता है। वेदर वार्मर वेदर होता है या वार्मर वेदर की तरह अप्रोच कर रहा होता है। लाइट प्रेसिपिटेशन हो सकती है, हल्की हल्की बारिश हो सकती है। अल्टोस्ट्रेटस क्लाउड के थिक ग्रे लेयर फॉर्म करते हैं जो sky को पूरा कवर कर लेती है। सन एक डिमी लाइट के डिस्क के रूप में दिखाई देता है।
अब हम बात करेंगे High-level clouds के बारे में। High-level clouds वो क्लाउड है जो ज़मीन से 20,000 फीट या उससे ऊपर होते हैं। ये बर्फ के क्रिस्टल से बने होते हैं। High-level clouds का पहला टाइप है cirrocumulus cloud. Yes, cirrocumulus cloud. ये हाइट इसकी High-level होती है, कलर इसका व्हाइट या grey, shape rows of small patchy clouds. यहाँ आप देख सकते हैं rows of small patchy clouds. Weather typically sunny और कोल्ड हो सकता है। सिरोक्यूमुलस क्लाउड छोटी और पैची होते हैं, जो रोज में आप देख सकते हैं, यहाँ पर रोज में फॉर्म होते हैं। ये आइसी क्रिस्टल से बने होते हैं और यूजुअली ज़्यादा देर तक नहीं टिकते। नंबर जो अगला है वो है सिरोस्ट्रेटस क्लाउड। ये भी High-level cloud है जिसका कलर ट्रांसपेरेंट और वाइट होता है। shape इसका wispy but thicker than cirrus cloud होता है। इसके वेदर वेरीज करते रहते हैं। सिरोस्ट्रेटस क्लाउड थिन और विस्पी होते हैं जो sky के मोस्ट या ऑल पार्ट को कवर करते हैं। इन्हें आइडेंटिफाई करने के लिए सन या मून के अराउंड आपको हेलो रिंग दिखाई देगा या लाइट आपको दिखाई देगा। नेक्स्ट जो अगला है वो है साइरस क्लाउड। साइरस क्लाउड ये भी High-level cloud है। इसका कलर व्हाइट, shape विस्पी या फेदरी वेदर हो, फेदरी होता है, मतलब रुई पंख की तरह वेदरी। इसका वेदर वार्म फ्रंट अप्रोच कर रहा होता है। Cirrus cloud high wispy cloud होते हैं जो फिर वेदर में दिखते हैं, लेकिन ये वार्म फ्रंट या स्ट्रॉम के तरफ अप्रोच कर रहे होते हैं या अप्रोच करने का सिग्नल भी हो सकते हैं। लास्टली low level clouds के बारे में बात करते हैं। Low level clouds वो क्लाउड होते हैं जिसका हाइट 6500 से फीट के नीचे बनाते हैं और पानी की बूंदों या सुपर कूल बूंदों से बने होते हैं। बात करते हैं क्यूमुलस क्लाउड का। इसका हाइट low level होता है, कलर इसके व्हाइट, shape इसके फ्लफी और टॉल आप पीछे देख सकते हैं। ये बिल्कुल एक कॉलीफ्लावर की तरह दिखाई देता है। Weather typically sunny. Cumulus cloud fluffy cotton like clouds होते हैं जो सनी डेज में दिखते हैं। अगला जो है स्ट्रोक्यूमुलस क्लाउड। स्ट्रेटोक्यूमुलस क्लाउड, ये भी low level cloud है, shape फ्लफी और फेदर होता है, व्हाइट होते हैं, डार्कर क्यूमुलस होते हैं, थोड़े डार्कर होते हैं क्यूमुलस क्लाउड से और ऑफन बिफोर या फ्रंट अपीयर करते रहते हैं। स्ट्रेटोक्यूमुलस क्लाउड थिकर और डार्कर होते हैं और ये ज़्यादा sky को कवर करते हैं। Stratus cloud, yes, stratus cloud क्या है? नेक्स्ट low level cloud है। ये ग्रे या व्हाइट होते हैं, shape इनका फ्लैट, फीदरलेस, आप पीछे देख सकते हैं सारे clouds को। Weather gloomy weathers, sometimes with light precipitation, हल्की हल्की बारिश। स्ट्रेटस क्लाउड लो ग्रे लेयर्स में होते हैं जो आप देख रहे हैं, एक ब्लैंकेट की तरह कवर करते हैं, फॉग की तरह, लेकिन ज़्यादा हाइट पर होते हैं, ज़्यादा हाइट नहीं होती। अब बात करते हैं निम्बो स्ट्रेटस क्लाउड के। ये भी low level cloud है, डार्क ग्रे के होते हैं, सिप थिक एक्सटेंसिव वेदर होते हैं, स्टीडी रेन या स्नो होते हैं। निम्बो स्ट्रेटस क्लाउड थिक और डार्क होते हैं जो स्टीडी प्रेसिपिटेशन लाते हैं, मतलब यहाँ बारिश लगातार होती रहती है।
Nimbostratus clouds अगर है तो उसका मतलब वहाँ पर बारिश लगातार हो रही है। आप बात करते हैं cumulonimbus क्लाउड के। cumulonimbus क्लाउड के बारे में क्या होता है, ये भी एक लो लेवल clouds है। कलर इसका पेल एंड डार्क ग्रे होता है, आप पीछे देख सकते हैं सारे clouds को। डेंस और टावरिंग वेदर, इसका वेदर थंडरस्टॉर्म होता है। cumulonimbus क्लाउड जो होते हैं ये टावरिंग जायंट होते हैं, ये थंडरस्टॉर्म्स का सिग्नल देते हैं। यहाँ क्विक टिप्स जो आपको clouds आइडेंटिफाइंग में मदद करेंगे, उनका आप shape देखिए, clouds फ्लफी है, फ्लैट है, विस्पी है। उसका हाइट देखिए sky में, वो clouds low level है, mid-level है या High-level पे है। आप उसके वेदर देखिए या करंट वेदर या एक्सपेक्टेड वेदर को कंसिडर कीजिए या सिमिलर लुकिंग clouds को आइडेंटिफाई कीजिए। ऐसे ही कुछ यूजफुल ट्रिक्स हैं जिसको आप clouds में पेयर करके आप ये समझ सकते हैं कि कौन सा क्लाउड है ये। और ये कह रहा हूँ, इन टिप्स के साथ आप जल्दी एक क्लाउड आइडेंटिफाई एक्सपर्ट बन जाएंगे। अगली बार जब आप बाहर हो, sky की तरफ देखिए और clouds का नाम देने की कोशिश कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like करें, subscribe करें, बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। फॉर मोर वेदर wisdom. मिलते हैं next time. See you, tata, bye bye.